नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है prem s gurjar और आपका स्वागत है मेरे इस नए यूट्यूब स्टूडियो में। ये है बिल्कुल कतई आर्टिफिशियल नहीं है, जहाँ तक आपकी नज़र जा रही है पूरी तरह से प्राकृतिक है, नेचर है। पक्षियों की ध्वनि आपको सुनाई दे रही होगी। सीधा मुद्दे की बात करते हैं हम, मोटिवेशनल पर मैं बात करूंगा, motivation पर, कि motivation का क्या हमारे जीवन में महत्व है और क्या महत्व है और कितना महत्व है, ये सब चीज़ें आप इस वीडियो में जान पाएंगे। उससे पहले अगर आपने ये चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ इसको सब्सक्राइब कीजिए। हमारे जीवन में motivation का क्या महत्व है या कितना महत्व है और क्या वाकई में महत्व है या नहीं है, ये जीवन बस ऐसे ही चलता है। मैं सिर्फ इस वीडियो में सिर्फ ये टॉपिक क्लियर करूंगा, कल हम किसी और वीडियो में किसी और टॉपिक पर बात करेंगे। Motivation का महत्व देखिए, आपने कई सारे वीडियो देखे होंगे, कई मोटिवेशनल स्पीकर देखे होंगे या कई थिंकर देखे होंगे, सुने होंगे, लेकिन जो मूलभूत बात है वो ये है, motivation किसे कहते हैं। अब मैं आपको सरल तरीके से इस वीडियो में समझाऊंगा motivation क्या है और क्या हमारे जीवन में इसका महत्व है या सिर्फ ये बस करना है, करना है, करना है, हमें मालूम नहीं हमें क्या करना है, बस करना है, हम करते रहते हैं, सक्सेस होते नहीं हैं, या सिर्फ हार्ड वर्क जैसा कुछ नहीं है, स्मार्ट वर्क ही होता है या हार्ड वर्क एग्जिस्ट करता है। चलिए इस वीडियो में मैं क्लियर करता हूँ आपको ये सारी चीज़ें। बीच-बीच में आप नेचर का साउंड भी सुनते रहिए, ईयरफोन लगाकर सुनिए, बहुत अच्छे से नेचर का आवाज़ आपको सुनाई देगी। चलिए बात शुरू करते हैं। अ, शरीर के लिए जिस तरह से, अ, खाने का या फूड का महत्व होता है, वो खाने से हम शरीर में ग्रोथ होती है, उसी तरह से ये तय है कि ब्रेन के लिए motivation का उतना ही महत्व है। यदि हम अपडेट नहीं होते हैं, यदि हम हर दिन हर पल ये रियलाइज़ नहीं करते हैं कि हम कौन हैं, हमें क्या करना है, हम क्या अचीव करना चाहते हैं, ये सारी चीज़ें हमें प्रतिदिन हर दिन जब तक रियलाइज़ नहीं होगा, जब तक हम अपने ब्रेन में फीडबैक नहीं भेजेंगे, तब तक हमारा motivation निरस्त है, उसका कोई मीनिंग नहीं है। एक दिन आपने कोई वीडियो देख लिया कि करना है, करना है, करना है, और दूसरे दिन आप वापस उसी ढर्रे में पहुंच गए। मैं ये समझता हूँ कि motivation एवरी डे, हर दिन हमारे लिए ज़रूरी है, हर पल हमारे लिए ज़रूरी है, क्योंकि ये हमें हमारे ब्रेन को अच्छी फंक्शनिंग देता है, अच्छा सोचने पर हमारा थॉट प्रोसेस अच्छा करता है, ये क्लीन करता है उसको, और हम positive सोच सकते हैं। और दो चीज़ें वैज्ञानिक दृष्टिकोण से भी प्रूव हो चुकी है, क्वांटम फिजिक्स भी इसको प्रूव कर चुका है कि पूरा यूनिवर्स टोटल एनर्जी से बना हुआ है और दो तरह की एनर्जी है, positive और नेगेटिव एनर्जी।
तो पॉजिटिविटी का हमारे ऊपर बहुत ज़्यादा फ़र्क पड़ता है, इसलिए motivation बहुत ज़रूरी है लाइफ के लिए। Motivation का मतलब ये नहीं है कि सिर्फ करना है करना है करना है, बस तुम कर सकते हो, यू कैन डू इट, करो करो। ये नहीं मालूम है कि क्या करना है, ये नहीं मालूम है कि मेरा पर्पज़ क्या है, ये नहीं मालूम कि मैं इस जीवन में क्या करना चाहता हूँ। जब तक हमें ये नहीं मालूम कि हम करना क्या चाहते हैं, सिर्फ कोई वीडियो देखकर या फिर हमारा साथी या हमारा फ्रेंड, हमारा नेबर, पड़ोसी ये कर रहा है तो मैं भी ये करूँ, वो पैसे कमा रहा है बस मुझे पैसे कमाने हैं, ये सारी चीज़ें अगर क्लियर नहीं होगी तो motivation का कोई मीनिंग नहीं रहता है। पहली चीज़ जो मैं बेसिक एक चीज़ बताना चाहता हूँ इस वीडियो में कि आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। एवरी डे कोशिश करूँगा मैं ऐसे इस वातावरण के बीच में आकर आपसे बात करूँ, पाँच मिनट की बात करें, दस मिनट की बात करें, उससे ज़्यादा लंबी बात नहीं करेंगे। मेरे पाँच या दस मिनट के डेली वीडियो देखने से अगर आप अपनी लाइफ में कुछ अच्छा कर सकते हैं, कुछ अचीव कर सकते हैं, तो मेरे लिए इससे बड़ी बात क्या हो सकती है। मेरा नाम prem s gurjar है, संक्षेप में आपको परिचय दे दूं। मैं राइटर हूं, लेखक हूं, उपन्यासकार हूं, कहानीकार हूं, कहानियां लिखता हूं, नोवेल लिखता हूं। अमेज़न बेस्ट सेलर पर मेरे नोवेल लिस्टेड हो चुके हैं। अमेज़न पर अगर आप सर्च करेंगे prem s gurjar तो मेरे जो दो नोवेल अभी तक प्रकाशित हो चुके हैं वो आपको मिल जाएंगे, फ्लिपकार्ट पर भी मिल जाएंगे। लेखक हूँ मैं और मेरा काम है लोगों तक अपनी बात पहुँचाना। यदि अगर मैं अपनी बात लोगों तक नहीं पहुँचाता हूँ तो मेरा लेखक होने का सही बात नहीं पहुँचाता हूँ। रियलिटी अगर आप लोगों के बीच में मैं प्रेजेंट नहीं करता हूँ तो मेरा राइटर होने का, लेखक होने का कोई ज़्यादा महत्व नहीं रह जाता है, सिर्फ किस्से कहानियों के अलावा। इसलिए मुझे लगा कि मुझे आज का जो ट्रेंड चल रहा है, video content, mobile video content, कहानियाँ और किताबें लोग बहुत कम पढ़ते हैं, तो मैंने कोशिश की कि मैं भी इस फॉर्मेट में आऊँ और आप सभी लोगों से रियलिटी पर बात करें। सच्चाई ये है कि हमें प्रतिदिन एवरीडे motivation की ज़रूरत होती है। वो motivation ज़रूरी नहीं है कि वीडियो देखकर ही आप प्राप्त करें, ये ज़रूरी नहीं है कि आप मेरा चैनल सब्सक्राइब करें या मुझे रोज़ देखें, ऐसा कोई ज़रूरी नहीं, कतई ज़रूरी नहीं है। आप motivation कहीं से भी प्राप्त कर सकते हैं, ईश्वर से प्राप्त कर सकते हैं, पूजा करके motivation प्राप्त कर सकते हैं, positive एनर्जी प्राप्त कर सकते हैं, अपने माता-पिता से प्राप्त कर सकते हैं, दूसरों के प्रति कृतज्ञ रहकर मोटिवेट कर सकते हैं। कृतज्ञता ये बहुत बड़ी चीज़ें हैं, बहुत अच्छी चीज़ें हैं। देखिए आपको मोर की ध्वनि सुनाई दे रही होगी, बीच-बीच में यहाँ पक्षियों का साउंड मुझे बहुत अच्छा फील कराता है।
तो मेरा ये कहना है कि motivation हमारी लाइफ के लिए बहुत ज़रूरी है। यदि आप प्रतिदिन थोड़ा सा इतना मोबाइल कंटेंट देखते हैं, इतने टिकटॉक वीडियो या इंस्टाग्राम रील या मौज वगैरह, ये फेसबुक सारी चीज़ें देखते हैं, इतना घुस गए हैं अगर उसके अंदर, तो पाँच मिनट निकाल कर आप ऐसा कंटेंट देखिए यूट्यूब पर, मोस्टली यूट्यूब पर ही ऐसे अच्छे कंटेंट आपको मिलेंगे। ऐसा कंटेंट देखिए जो आपके ब्रेन को इम्प्रूव करे, आपका समय जाए लेकिन उस समय का आपको कुछ रिटर्न मिले, positive रिटर्न मिले। तो मोबाइल आपके पास है, वीडियो आप देखते हैं तो चैनल ज़रूर सब्सक्राइब करें। मैं कोशिश करूंगा एवरीडे आपके लिए कोई वीडियो अपलोड करूं। कोई बैकग्राउंड म्यूज़िक नहीं, सिर्फ पक्षियों का कलरव है ये मेरा बैकग्राउंड म्यूज़िक। मेरा कोई स्टूडियो नहीं, ये नेचर, ये पहाड़ी के ऊपर मेरा स्टूडियो है, यही मेरा स्टूडियो है, यही मेरा बैकग्राउंड सीन है। सरलता से बात करूंगा, रियलिटी की बात करूंगा आप लोगों के सामने। Motivation बहुत ज़रूरी है, बहुत ज़रूरी है, लेकिन उससे एक कदम आगे है टेक एक्शन, यानी कि कदम उठाना। तो आज सिर्फ हम टेक एक्शन पर हम कल बात करेंगे कि motivation के बाद हमें क्या करना चाहिए, कि motivation मिल गया कि ठीक है, मैं, मेरा दिल कहता है ये करना चाहता हूँ और मैं कर सकता हूँ, यही motivation है। Motivation हेल्प करता है कि आप कर सकते हैं, वाकई में आप कर सकते हैं, काबिलियत हम सभी के अंदर हैं, हम कुछ भी कर सकते हैं। तो ये बात जब तक आपके क्लियर हो जाएगी तो मेरा motivation सक्सेस हो जाएगा। तो टेक एक्शन पर या हमें एक्शन कैसे लेने चाहिए उस पर हम अगले वीडियो में बात करेंगे। आज सिर्फ ये कहना चाहूँगा, ये मेरा पहला नया स्टूडियो है, पहला वीडियो है यहाँ से शूट किया। काफ़ी बीच में गैप पड़ गई थी मेरे यूट्यूब पर वीडियो डालने में, क्योंकि मेरे दो नोवेल जो है ना प्रकाशित हुए, उसमें लिखने में, कहानियाँ लिखने में कुछ ज़्यादा समय मेरा लग गया था। लेकिन मैं अब कोशिश करूँगा कि प्रतिदिन आप लोगों के सामने उपस्थित रहूँ और लाइफ के बारे में, motivation motivation ही नहीं, सिर्फ जीवन के बारे में, जीवन को एंजॉय करना, लाइफ को किस तरह से मज़े के साथ जिए हम, क्योंकि जीवन में संघर्ष हैं, तय हैं, मुश्किलें हैं, कुछ भी कर लो, कितना ही motivation देख लो, कितने ही वीडियो देख लो, मुश्किलें आएगी, परेशानियां आएगी, आपके पास उस, उनका कोई सॉल्यूशन नहीं रहेगा, कुछ भी नहीं कर सकते हैं आप, आपके बस में कुछ भी नहीं होगा। तो ये बात आप जब समझ जाएंगे तो आपको पता चल जाएगा कि जब आएगी तब देखा जाएगा। आज का जो ये पल मिला है, ये लम्हा जो हमें मिला है, इसको हम अच्छे तरीके से जिएं, इसको हम सकारात्मक तरीके से जिएं, कुछ ऐसा करें जो हम करना चाहते हैं, वही तो अच्छे तरीके से, वही तो खुशी के साथ जीना हो गया। तो मैं इस वीडियो को ज़्यादा लंबा नहीं खींचूंगा। इस पूरे वीडियो में हमने सिर्फ ये बात जानी कि motivation का रियली importance है, लेकिन सही motivation, गलत motivation भी देते हैं आप लोगों को, नहीं करना है, करना है, करना है, करना है, बस तुझे करना ही करना है, उस पहाड़ी के ऊपर जाना है। आ-, आप हिल क्लाइंबिंग में इंटरेस्ट नहीं रखते हैं तो आप उस पहाड़ी पर जाएंगे तो गिर जाएंगे। तो motivation सही रियलिटी क्या है, motivation की रियलिटी मैं आप लोगों के सामने लेकर आऊँगा अपने वीडियो के माध्यम से। अगर मेरा प्रयास अच्छा लगे तो चैनल सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें अपने दोस्तों के साथ, अच्छाई को बांटें, पॉजिटिविटी को शेयर करें, नेगेटिविटी को हटाएं, नकारात्मकता को अपने जीवन से भी हटाएं, अपने आसपास के जीवन से हटाएं। कम से कम अगर आज आप कुछ कर सकते हैं, आज का मेरा ये वीडियो देखकर अगर आप कुछ अच्छा कर सकते हैं तो वो है अपने विचारों पर ध्यान दीजिए, अच्छा सोचिए, positive सोचिए, चीज़ें कुछ भी नहीं बदलेगी, आपके सोचने से चीज़ें बदलेगी, अन्यथा कुछ भी नहीं बदलने वाला है। तो आप अच्छा सोचने की कोशिश कीजिए, चैनल सब्सक्राइब कीजिए, हम अगले वीडियो में मिलेंगे। Motivation का महत्व है, इसीलिए मैं कोशिश करूंगा कि हर दिन आपसे कुछ छोटे-छोटे टॉपिकों पर बात करूं। हर पाँच मिनट, हर दिन पाँच मिनट से दस मिनट के बीच का मेरा वीडियो रहेगा, उससे ज़्यादा नहीं, क्योंकि हम सभी व्यस्त हैं, मुझे भी कई सारे काम करने रहते हैं। तो पाँच दस मिनट हमारे जीवन में अगर चौबीस घंटे में से आप निकाल लेते हैं तो कोई बड़ी बात नहीं है। देखिए फिर आपका जीवन किस तरह से बदलता है। तो मैं आपसे अब अलविदा लेता हूँ। नमस्कार, जय हिंद।